हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? तो आज हम पढ़ेंगे chapter number two, basic concept of macroeconomics. तो हम लोगों ने जो MCQ SERIES चालू की है फॉर बोर्ड एग्जाम 2021, तो इसमें आपका पूरा का पूरा चैप्टर रिवाइज हो जाता है। पहली बात, जो इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज हैं, जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, ट्रू फॉल्स हैं, मैच द फॉलोइंग है, फिल द ब्लैंक्स हैं, जो बोर्ड एग्जाम 2021 में पूछे जा सकते हैं, वो सारे के सारे हम यहाँ पे कर लेते हैं। अगर आपने चैप्टर पढ़ रखा है कभी भी कहीं भी, तो आप पूरा का पूरा सीरीज अटेंड करो। यहाँ पे हर एक चैप्टर वाइज क्वेश्चन, accountancy हो, चाहे economics हो, चाहे business studies हो, आपको लाइन बाय लाइन हर एक चैप्टर के एमसीक्यूज मिलेंगे आपको, chapter wise topic wise MCQ, आप जिन्हें सॉल्व करके अपना कॉन्फिडेंस बिल्डअप कर सकते हो। तो 15 क्वेश्चन मैंने रख रखे हैं यहाँ पे क्लास, आप 15 के 15 क्वेश्चन को सॉल्व करो और देखो कि आउट ऑफ 15 कितने क्वेश्चन आपके करेक्ट हैं, और जो सही है उनको लिखने की जरूरत नहीं है, लेकिन जो क्वेश्चन आपके गलत जा रहे हैं उनको जरूर कहीं ना कहीं आप लिख लो, ताकि बिफोर एग्जाम आप उनको देखकर जा सको। और लास्ट में एक बात और कहूंगा कि स्कोर कितना भी आया आपके, 15 में से 1 नंबर आए, चाहे 10 नंबर आए, चाहे 15 में से 15 आए, कमेंट करके ईमानदारी से स्कोर जरूर बताना क्लास। इससे आपके और मेरी जो कनेक्टिविटी है वो बनी रहेगी, कम्युनिकेशन बैरियर नहीं होगा और हम लोग अच्छे से पूरा का पूरा सिलेबस एंड करेंगे। और हाँ, अगर आपको पूरा चैप्टर डिटेल में पढ़ना है तो वो भी प्लेलिस्ट में अवेलेबल है, हमने पूरा चैप्टर अच्छे से कवर कर रखा है, आप चैप्टर पढ़ लो, फिर MCQ बनाओ और देखो कि आपको समझ आता है कि नहीं। एटलीस्ट मैं सिर्फ इतना कहूँगा, आप एक मौका जरूर दो, कोई भी चैप्टर आपको पढ़ना है क्लास, एक बार मेरे से पढ़ के देखो, फ्री ऑफ कॉस्ट, उसका कोई चार्ज नहीं है, आप यूट्यूब पे देख लो, सारी वीडियोस पड़ी हुई हैं। और टिल एग्जाम तक आपको सपोर्ट करूंगा, ये मेरा वादा है आपसे। पहला question, market price and factor cost will equal when there is. Class में बता दूं आपको, जो मार्केट प्राइस है और जो फैक्टर कॉस्ट है, इनके बीच जो क्लास रिलेशन है वो होता है एनआईटी का, नेट इनडायरेक्ट टैक्स, यानी कि इनडायरेक्ट टैक्स लेस सब्सिडी। तो एमपी से एफसी में जाने के लिए हम माइनस एनआईटी करते हैं, एफसी से एमपी में जाने के लिए हम करते हैं प्लस एनआईटी। और एनआईटी का फॉर्मूला क्या होता है क्लास बताओ जरा, indirect tax less subsidies. Okay, video को पॉज करके आप खुद भी पहले आंसर दे सकते हो, तुक्का नहीं मारना, आंसर देना है वो भी आपकी अपनी नॉलेज से, और फिर देखना कि आपका आंसर सही जाता है या गलत जाता है। ओके, तो अगर ये दोनों आपस में इक्वल रहेगा तो यानी कि उस समय एनआईटी का कोई भी रोल नहीं होगा, एनआईटी जीरो होगा। तो अगर एनआईटी जीरो होगा, ध्यान रखना एनआईटी जीरो होगा, तो हमारा जो एमपी है और हमारा एफसी वो हमेशा मैच करेगा। नो इनडायरेक्ट टैक्स गलत है, नो इनडायरेक्ट टैक्स गलत है, no indirect tax and no subsidy, ये ऑप्शन सही है क्लास, यानी कि आईटी भी जीरो रहेगा, सब्सिडी भी जीरो रहेगा, तो ऑब्वियस है एनआईटी भी क्या होगा, जीरो ही होगा। एनआईटी का फॉर्मूला होता है आईटी माइनस सब्सिडी। तो यानी कि अगर एमपी एफसी दोनों आपस में बराबर है, इसका मतलब एनआईटी जो है वो जीरो होगा, और एनआईटी का मतलब होता है क्लास आईटी माइनस सब्सिडीज, तो आईटी और सब्सिडी जो है वो भी जीरो होगा।
The following statement is true और फॉल्स, आपको बताना है कि ये स्टेटमेंट सही है गलत है। विदाउट रीजन अगर आप लिखोगे तो आपको नंबर नहीं मिलेंगे, ऐसा सीबीएसई का कहना है, तो आप रीजन के साथ जरूर देना। A good can be an intermediary class good in one case and the final goods in other case, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। एक ही सामान इंटरमीडिएट गुड्स हो सकता है एक के लिए, एट द सेम टाइम दूसरे के लिए वो फाइनल गुड्स भी हो सकता है। एग्जाम्पल, अगर क्लास एक हाउस होल्ड ने, एक हाउस होल्ड ने क्लास शुगर खरीदा तो ये शुगर उसके लिए जो है वो फाइनल गुड्स है। और उसी तरीके से क्लास एक बेकरी शॉप में या फिर क्लास एक स्वीट शॉप ने, एक मिठाई की दुकान ने अगर शुगर खरीदा तो वो शुगर उसके लिए जो है वो इंटरमीडिएट गुड्स है। तो यानी कि एक ही टाइम पे गुड्स जो है अगर घर वाले खरीद रहे हैं, हम लोग आप लोग खरीदते हैं अपने कंजप्शन के लिए, तो वो फाइनल गुड्स बन जाता है। और अगर हम लोग उसे मिठाइयाँ बनाने में इस्तेमाल करेंगे या बिस्किट बनाने में या कुकीज़ बनाने में, ब्रेड बनाने में, मीठे ब्रेड बनाने में उसको इस्तेमाल करते हैं, तो उस सिचुएशन में वो बन जाता है इंटरमीडिएट गुड्स। तो स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। Foreign embassies in India are the part of, अगर ये इंडिया है पूरा का पूरा और इस इंडिया के अंदर क्लास यूएस की एम्बेसी है, तो यूएस एम्बेसी जो है वो डोमेस्टिक टेरिटरी ऑफ यूएस के अंदर ही आएगा। यानी कि हमारे देश में होने के बाद भी ये हमारे टेरिटरी का पार्ट नहीं माना जाएगा, हमारा हिस्सा, हमारा कोई हक नहीं क्लास, ये यूएस का है। उसी तरीके से यूएस में जो इंडिया की एम्बेसी है, भले वो यूएस में है लेकिन वो इंडिया का हक है, उस पर इंडिया के टेरिटरी के अंदर आएगा। तो ये किसमें आएगा? इकोनॉमिक टेरिटरी में आएगा, जियोग्राफिकल टेरिटरी में आएगा, दोनों या नन ऑफ this. Class देखो ये एक तो जियोग्राफिकल एरिया के अंदर तो है, तो ये जियोग्राफिकल टेरिटरी के अंदर आएगा, लेकिन इकोनॉमिक टेरिटरी के अंदर ये नहीं आएगा। तो थर्ड का ऑप्शन नंबर बी जो है वो करेक्ट है। आई होप कि आप इस क्वेश्चन को अगर गलत किए हो तो आप इसे कॉपी में लिख जरूर लेना, बिफोर एग्जाम में काम आएगा आपको, क्योंकि क्लास ये जियोग्राफिकल एरिया के अंदर तो है लेकिन वो हमारे डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट नहीं माना जाएगा। The following statement is true और फॉल्स, आपको बताना है। National income is always more than domestic income, तो मैं बता दूं क्लास आपको, ग्रॉस हमेशा बड़ा होता है नेट से, नेशनल जो है वो बड़ा होता है डोमेस्टिक से। तो आपको ऐसा लग रहा होगा सर स्टेटमेंट बिल्कुल सही है कि नेशनल इनकम जो है वो हमेशा बड़ा होगा डोमेस्टिक इनकम से, लेकिन ये स्टेटमेंट गलत है। क्यों? क्योंकि क्लास हमेशा नेशनल इनकम बड़ा नहीं होगा, कई बार डोमेस्टिक इनकम भी बड़ा हो सकता है। मेरी बात ध्यान से समझना, जिन्होंने मुझसे पढ़ रखा है पूरा चैप्टर, तो मैंने वहां बताया था क्लास की जो नेशनल है वो बड़ा है, डोमेस्टिक जो है वो छोटा है। लेकिन क्यों ऐसा होता है क्लास? क्योंकि एन एफ आई ए इसके बीच का डिफरेंस होता है। अगर आपको ये भी पता हो, नेशनल से डोमेस्टिक जाने के लिए minus N F I A, domestic से नेशनल में आने के लिए plus N F I A. N F I A मतलब net factor income from abroad. तो अगर नेशनल बड़ा है क्लास, नेशनल बड़ा है यानी कि एन एफ आई ए पॉजिटिव में है, लेकिन अगर कभी N F I A negative में है, भाई नेशनल इनकम के अंदर देखो सुनो मेरी बात, नेशनल इनकम के अंदर क्या होता है, बाहर से जो इनकम आपने कमाई है, मान लो आपने बाहर वालों को दे दिया बीस रुपये, बाहर वाले से कमा लिया अस्सी रुपये, तो साठ रुपये आपने बाहर से कमाया फालतू, जिसको बोलते हैं एन एफ आई ए। तो उसकी वजह से जो नेशनल वो बड़ा हो जाता है। लेकिन अगर आपने बाहर वालों से कमाया ही कुल पचास है और दे दिया उनको सत्तर, तो हमारा एन एफ आई ए तो माइनस में आ जाएगा। जब हमारा N F I A minus में आ जाएगा तो बताओ क्लास नेशनल कैसे बड़ा हो गया, फिर तो डोमेस्टिक बड़ा हो जाएगा। तो आप क्या लिखोगे रीजन साथ, if N F I A is negative, if net factor income from abroad is negative, in that case, that case domestic income, आप लिखना अच्छे से, मैं तो क्लास फटाफट कर देता हूँ, is greater than national income. I repeat, in case if N F I A is negative, जो net factor income from abroad है, अगर वो नेगेटिव है तो उस सिचुएशन में जो डोमेस्टिक इनकम है वो ज़्यादा हो जाती है नेशनल इनकम से, क्योंकि क्लास हमने जो बाहर से कमाया, भाई कुछ तो कमाया होगा बाहर से, तभी हमको लगता है कि ये नेशनल बड़ा है। लेकिन अगर आपने बाहर से जो कमाया वो माइनस है, यानी कि आपने देखो बाहर से जो कमाए का मतलब क्या है कि फीफा माइनस फीटा, बाहर से आपने पचास रुपये कमाए लेकिन बाहर वालों ने हमारे इंडिया सत्तर रुपये कमा के ले गए, तो एन एफ I A minus में आ गया। और अगर एन एफ I A minus में आ गया तो डोमेस्टिक जो है वो बड़ा हो जाएगा, नेशनल जो है वो छोटा हो जाएगा। तो स्टेटमेंट जो है गलत है। If factor cost is greater than MP, देखो मेरी बात सुनो, हमेशा वैसे एमपी बड़ा होता है एफसी से, क्योंकि एमपी से एफसी में जाने के लिए माइनस एनआईटी और एफसी से एमपी में आने के लिए प्लस एनआईटी, ठीक है। तो ये होता है क्लास फार्मूला। लेकिन क्वेश्चन कह रहा है कि अगर एफसी बड़ा है, FC is greater than MP, तो एनआईटी का जो फॉर्मूला होता है basically NIT is equal to IT minus subsidy. बात को समझना अच्छे से, डीप पॉइंट है ये। एमपी से एफसी में जाने के लिए माइनस एनआईटी, एफसी से एमपी में आने के लिए प्लस एनआईटी, तब जब एमपी बड़ा होता है और एफसी छोटा होता है। तो अगर एफसी बड़ा है तो एनआई, एनआईटी क्या होगा, नेगेटिव। सेम टू सेम वही जो बताया था अभी आपको, नेशनल और डोमेस्टिक। नेशनल से डोमेस्टिक में जाने के लिए माइनस एनएफआईए और डोमेस्टिक से नेशनल में आने के लिए प्लस एनएफआईए। तो अगर डोमेस्टिक बड़ा है तो एनएफआईए नेगेटिव में हो जाएगा, समझ रहे बात को, उल्टा हो जाएगा। सिमिलरली अगर एफसी बड़ा है तो एनआईटी नेगेटिव हो जाएगा, और एनआईटी कब नेगेटिव होगा, जब ये चार होगा और ये पाँच होगा, भाई तभी तो नेगेटिव होगा। अगर ये पाँच है ये चार है तो एन आई टी तो पॉजिटिव हो जाएगा, एनआईटी नेट इंडिया टैक्स। तो ये तभी होगा जब सब्सिडी बड़ा होगा और IT जो है वो छोटा होगा। तो आप चेक करो कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। सब्सिडी बड़ा वाला कोई ऑप्शन है, बिल्कुल है, सब्सिडी बड़ा है IT छोटा है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी जो है वो करेक्ट है। तो ये बहुत डीप क्वेश्चंस हैं, तो इनको आप बनाओगे, हालांकि क्वेश्चन गलत जा रहे हैं तो डीमोटिवेट ना हो, गलत जा रहे हैं तो अच्छी बात है कि आज गलत जा रहा है, बोर्ड के एग्जामिनेशन में गलत नहीं जाएगा। हर एक चैप्टर का ऐसे बनाना है क्लास, मेहनत करनी है, लाइफ में कुछ आगे बढ़ना है तो मेहनत करनी पड़ेगी, सबसे अलग रहना है, अब मेहनत करना, अच्छा कमाना है, लाइफ को अच्छे से गुजारना है, तो ये आप काम आपको करना पड़ेगा। और बोर्ड एग्जाम 2020 अभी तो बहुत टाइम है बोर्ड में, टिल एग्जाम तक आपको डेली वीडियोज आएंगे, डेली सपोर्ट मिलेगा मेरी तरफ से तीनों सब्जेक्ट का पूरा कंप्लीट। 300 नंबर क्लास मेरे हाथ में है, मैं प्रिपरेशन कराऊंगा उसकी, don't worry, ठीक है, प्रैक्टिकल की भी।
The following statement is true और फॉल्स, जब फटाफट बता दो। Intermediate goods have a derived demand while final goods have direct demand. True, बिल्कुल सही। फाइन, देखो सबसे पहले तो आपको सर ये पता, सर हमें ये बता दो कि डिराइव्ड डिमांड क्या होती है और फाइनल डिमांड क्या होती है, डायरेक्ट डिमांड क्या होती है। मुझे जूते खरीदने, बाजार में गया, मैंने जूते खरीदे, डायरेक्ट डिमांड है भाई, डायरेक्ट डिमांड किया मैंने, मुझे जूते खरीदे, जूते, जूते की डिमांड किया। अब एक स्वीट शॉप की बात करते हैं, उसे मिठाइयाँ बना के बेचनी है, स्वीट्स बना के उसे बेचना है, जिसके लिए वो बाजार से जाकर शुगर खरीदता है। तो वो शुगर का डायरेक्ट कंजप्शन नहीं करेगा, वो शुगर की डिमांड इसलिए कर रहा है ताकि वो उस चीनी से मिठाइयाँ बनाकर मिठाइयों को बेच सके। तो इस टाइप की जो डिमांड होती है क्लास, इस टाइप को बोलते हैं डेराइव्ड डिमांड, जिसकी डिमांड हम डायरेक्टली नहीं करते, कुछ और सामान बनाने के लिए हम उसकी डिमांड कर रहे हैं, that demand is called derived demand. Which of the following are covered under the domestic territory of India? तो डोमेस्टिक टेरिटरी ऑफ इंडिया में आपको क्लास इसका बिल्कुल पॉइंट बता दूं। मान लो क्लास इंडिया का मैप है, थोड़ा सा क्लास मेरे से गलत बनेगा तो माफ कर देना, ठीक है। ये कुछ इस तरीके से मैं थोड़ा सा बना देता हूँ, ठीक है। ये हो गया इंडिया का मैप, मान लो इस तरीके से, ठीक है। तो ये हो गया क्लास इंडिया का मैप, ओके। हम्म, चलो तो अब इस मैप के अंदर जितना भी कुछ एरिया आएगा ये डोमेस्टिक टेरिटरी है। इस जियोग्राफिकल बाउंड्री लाइन के अंदर जितना भी कुछ आ रहा है वो सारा इंडिया की टेरिटरी का हिस्सा बनेगा। एक चीज को छोड़ देना बस, वो है फॉरेन एम्बेसी। ध्यान रखना, फॉरेन एम्बेसी इंडिया के अंदर होने के बावजूद भी वो इंडिया की टेरिटरी का हिस्सा नहीं है, वो अपने देश की ही टेरिटरी का हिस्सा है। आई रिपीट, इसके अंदर कोई भी पॉइंट अगर आ गया तो वो इंडिया का है, कोई भी पॉइंट इसके अंदर आ गया तो वो इंडिया की टेरिटरी का पार्ट है। सिर्फ किसको छोड़ देना क्लास, सिर्फ छोड़ देना किसको, एम्बेसीज को, और किसी को मत छोड़ना। कोई बैंक हो, कोई बड़ी कंपनी हो, उसको मत छोड़ना, वो टेरिटरी का पार्ट होगा लेकिन एम्बेसी नहीं होगी। इसी तरीके से मान लो ये चाइना है, चाइना के अंदर एक छोटी सी एम्बेसी है इंडिया की, तो वो इंडिया की ही टेरिटरी का पार्ट होगा, ना कि वो चाइना की टेरिटरी का पार्ट कहलाएगा। क्लियर है? तो State Bank of India London में, तो वो लंदन की टेरिटरी का पार्ट है, इंडिया की टेरिटरी का पार्ट नहीं है। गूगल ऑफिस इन इंडिया, बिल्कुल ये इंडिया की टेरिटरी का पार्ट है, चाहे कोई भी ऑफिस है तो इंडिया के अंदर ही ना, उसके पैर तो इंडिया में है। Office of Tata Motors in Australia, तो क्लास ए टेरिटरी पार्ट नहीं है। Russian embassy in India, Russia की एम्बेसी इंडिया में है, बहुत बच्चे डी को टिक कर देते हैं। रशिया की एम्बेसी अगर इंडिया में है, मान लो ये रशिया की एम्बेसी है, ये इंडिया में है, तो ये रशिया का ही पार्ट होगा, ना कि इंडिया का पार्ट होगा। तो इंडिया का पार्ट जो है वो ऑप्शन बी है, यानी कि जो भी कंपनी है वो अगर इंडिया के अंदर है तो वो इंडिया की टेरिटरी का पार्ट कहलाएगा, एम्बेसी नहीं होती बस। तो डी ऑप्शन गलत है, बी ऑप्शन जो है वो करेक्ट है इस क्वेश्चन के हिसाब से।
तो क्लास अगर आपको पसंद आ रहा है वीडियो लाइक जरूर करना क्लास। आपकी एक लाइक से या आपके एक लाइक से मेरे अंदर आ, मन करता है कि आप इतना लाइक कर रहे हो, पसंद कर रहे हो वीडियो को, इतने सारे लोग देख रहे हो वीडियो को, लेकिन लाइक आप नहीं करते, तो मेरे को कहीं ना कहीं क्लास वीडियो बनाने में प्रॉब्लम होगी। आज नहीं तो कल कहीं ना कहीं छुट्टी हो जाएगी। आप चाहते हो मैं रेगुलरली आप लोगों का काम करूँ तो यार आपको सिर्फ एक लाइक करना है। आपके एक लाइक से आप चाहते हो ना कि लोग आपको मोटिवेट करें, हर एक इंसान चाहता है लोग उसे मोटिवेट करें। तो अगर आप अपने टीचर को मोटिवेट करोगे तो आपको और अच्छे से और मेहनत से पढ़ाएगा। अगर आपको थोड़ा सा भी लग रहा है कि वीडियो समझ आ रहा है, पसंद आ रहा है, तो लाइक करो, मोटिवेट करो। I promise कि मैं आप लोगों के लिए और भी मेहनत से काम करूँगा और ज़्यादा अच्छे से काम करूँगा आप लोगों के लिए, अगर आप मुझे सपोर्ट करते हो तो। आपके लाइक से क्लास मुझे सिर्फ मोटिवेशन मिलता है and nothing. Eighth question, which of the following is an example of transfer income. बच्चों देखो दो तरह की इनकम होती है, बता दूं आपको। ट्रांसफर इनकम होता है एक और एक होता है फैक्टर इनकम। ट्रांसफर इनकम और फैक्टर इनकम। अगर आप काम करते हो, मेहनत करते हो, उससे पैसा कमाते हो, फैक्टर इनकम है। अपने लेबर बेचते हो उससे पैसा कमाते हो, मेहनत बेचते हो पैसा कमाते हो, वो फैक्टर इनकम है। लेकिन अगर आपको फ्री में कोई चीज़ मिलती है that is called transfer income. क्या बोनस आपको फ्री में मिलता है? बच्चों सही बताना, क्या आपको घर बैठे बैठे बोनस मिल जाएगा? नहीं, आप कंपनी में काम करोगे, मेहनत करोगे तब। तो बोनस तो जी फैक्टर इनकम हो गया। अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंसेस, बेरोजगार हो फिर कोई uh, जो मिल रहा है, ये आपके ट्रांसफर इनकम है, फ्री में मिल रहा है। कॉम्पनसेशन फ्रॉम एम्प्लॉयर, भैया एम्प्लॉयर आपको फ्री में कॉम्पनसेशन नहीं करता है, आप क्योंकि आप कंपनी में काम करते हो उसका पार्ट हो तो फ्री में नहीं मिलता है क्लास, वो आपकी मेहनत का ही पैसा होता है, वो भी फैक्टर इनकम है। तो इसमें क्लास ऑल ऑफ the होगा नहीं, तो बी ऑप्शन करेक्ट है क्योंकि बी जो है अकेला वही ट्रांसफर इनकम है, बाकी सारे जो है वो factor income. Final goods are refers to those goods which are use either for, देखो फाइनल गुड्स जो होता है वो या तो कंजप्शन के लिए यूज किया जाता है या इन्वेस्टमेंट के लिए। एग्जाम्पल, मैंने अपने घर के लिए एसी खरीदा तो ये एसी कैसा गुड्स है? फाइनल गुड्स है। मैंने अपने कोचिंग सेंटर के लिए एसी खरीदा या मेरी फैक्ट्री है मैंने उसके लिए एसी खरीदा, तो वो गुड्स भी फाइनल गुड्स ही होगा क्योंकि फाइनल उसे मैं ही यूज़ कर रहा हूँ। तो मशीन चाहे घर के लिए खरीदूँ चाहे मशीन अपने बिजनेस के लिए, तो ही फाइनल गुड्स है। तो सर इंटरमीडिएट कब होगा? इंटरमीडिएट तब होगा जब आप इस मशीन को बेचने के पर्पज से खरीदोगे, आप उसे बेचोगे या कुछ फर्दर एडिशन इसमें करके उसे सेल करोगे, तो वो इंटरमीडिएट गुड्स कहलाएगा। मैंने सीधा घर के लिए खरीदा एसी, ये फाइनल गुड्स है। बिजनेस के लिए खरीदा, अभी भी ये फाइनल गुड्स ही है, लेकिन जो एसी घर के लिए खरीदा उसके पीछे जो खर्चा होगा उसको बोलते हैं फाइनल कंजप्शन एक्सपेंडिचर, और जो एसी बिजनेस के लिए खरीदा उस पर जो खर्चा होगा उसको बोलते हैं इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर। तो आप चेक कर लो सी आई कंजप्शन इन्वेस्टमेंट, यानी कि ऑप्शन नंबर ए जो है वो बिल्कुल correct. Which of the following is an example of intermediate goods? तो car sold by a dealer of second hand car, steel cement used by a construction flyover, यानी कि एक सेकंड हैंड डीलर ने गाड़ी को बेचा है, तो भैया गाड़ी जो बेचा वो उसके लिए स्टॉक है, stock is intermediate.
Steel and cement use, steel और सीमेंट को यूज़ किया गया फ्लाईओवर बनाने के लिए, तो ये फ्लाईओवर फाइनल गुड्स है, और जो बनाया वो इंटरमीडिएट गुड्स है, मतलब जो स्टील और सीमेंट यूज़ किया वो इंटरमीडिएट गुड्स है। Fertiliser purchase by a farmer, farmer ने फर्टिलाइजर खरीदा, तो किसान ने फर्टिलाइजर क्यों खरीदा, क्रॉप्स को उगाने के लिए। तो ये इस तीनों सिचुएशन में ये सारे ही क्या हैं, इंटरमीडिएट गुड्स हैं। अब आप लोगों को कमेंट सेक्शन में मुझे एक आंसर देना है हर किसी को, ठीक है। आप अपना आंसर देना, ये नहीं कि आप कमेंट में गए आंसर देखा सबका और बस चले आए, नहीं, अपना आंसर जो भी आपको लगता है। अगर स्कूल वालों ने, स्कूल वालों ने स्कूल बस में स्कूल बस खरीदा, ये स्कूल बस खरीदा स्कूल वालों ने, अपने लिए नहीं बच्चों के लगवाते हैं जो स्कूल में बस लगती है वो, तो ये फाइनल है या इंटरमीडिएट है, ये आपने बताना है। Okay, Japanese embassy in India, अगर जापान की एम्बेसी इंडिया में है, तो मैंने कहा था कोई भी एम्बेसी अगर इंडिया में है तो वो इंडिया की टेरिटरी का पार्ट नहीं कहलाएगा, वो जिस देश की एम्बेसी है उसी की टेरिटरी का पार्ट कहलाएगा। तो टेरिटरी ऑफ इंडिया जापान, तो क्लास सही आंसर है इसका बी, जापान। अनफॉर्सीन ऑब्सोलेंस, जो क्लास आपको नहीं दिख रहा है, आप फ्यूचर को नहीं देख सकते, आपको लग रहा है कल को क्या होगा हमको नहीं पता, और fix capital asset during the production, या किसी भी मशीन को मान लो क्लास, एक बात मुझे बताओ, आप अकाउंट्स में पढ़ते हो क्लास, बहुत सारे बच्चे, कि हम कोई भी मशीन खरीदते हैं, बिल्डिंग खरीदते हैं, फर्नीचर खरीदते हैं, तो उस पर डेप्रीशिएशन जो है वो लगता है। तो डेप्रीशिएशन के लिए हम पैसे जोड़ के रखते हैं, तो हमको पता है कल को क्या-क्या नुकसान होगा, लेकिन कल को भूकंप आ जाएगा, जो है अर्थक्वेक आ जाएगा, फ्लड आ जाएगा, क्या आप उसके लिए कोई डेप्रिसिएशन लगा सकते हो? नहीं। तो उसी को बोलते हैं अनफॉर्सीन लायबिलिटी, और उसको बोलते हैं कैपिटल लॉस। और ये जो कंजप्शन ऑफ फिक्स कैपिटल है उसको हम लोग बोलते हैं डेप्रीशिएशन। तो ध्यान रखना, अनफॉर्सी, अनफॉर्सीन अगर है तो अनफॉर्सीन में जो है वो कैपिटल लॉस है, अचानक से भूकंप आ जाएगा, मस-, मशीन टूट जाएगा, खराब हो जाएगा, वो कैपिटल लॉस है। लेकिन नॉर्मल वियर एंड टीयर है, हम यूज कर रहे हैं, इस्तेमाल कर रहे हैं, घिस रहे हैं मशीन को, उसकी वैल्यू कम हो रही है, वो डेप्रीशिएशन है। डेप्रीशिएशन को बोलते हैं consumption of fix capital. Depreciation of fix capital asset refers to, तो डेप्रीशिएशन क्या होता है? Formal normal wear and tear बिल्कुल होता है, तो आप इसी को टिक मार्क कर देना, आगे भी पढ़ लेना। फॉरसीन ऑब्सोलेंस, पिछला वाला क्वेश्चन में अनफॉरसीन था, तो अनफॉरसीन जो है वो कैपिटल लॉस है। फॉरसीन जो है क्लास वो आपका डेप्रीशिएशन है, आपको लग रहा है फ्यूचर में ये नुकसान हो सकता है, उसके लिए आप पहले से तैयारी करके चल रहे हो। नॉर्मल वियर एंड टीयर और फॉरसीन, तो यानी कि ये सही है, और अनफॉरसीन तो नहीं होगा। यहाँ पे ए और बी बोथ ऑप्शन है ना, नॉर्मल वियर एंड टीयर भी है, फॉरसीन ऑब्सोलेंस भी है, तो सी ऑप्शन जो है वो करेक्ट है। अनफॉरसीन जो होता है वो कैपिटल लॉस होता है, फॉरसीन जो होता है वो होता है depreciation. Goods purchase for the following purpose are final goods. तो बताओ क्लास, फाइनल गुड्स किस पर्पस से खरीदा जाता है? सेटिस्फेक्शन के लिए, इन्वेस्टमेंट के लिए, यानी कंजप्शन और इन्वेस्टमेंट, तो मेरे हिसाब से दोनों हैं। तो आप देखो क्या ऑप्शन होगा, या क्लास फॉर सेटिस्फेक्शन।
ओनली। मैंने कहा था ना एसी घर के लिए खरीदा सेटिस्फेक्शन के लिए, वो भी फाइनल गुड्स है। इन्वेस्टमेंट के, के लिए खरीदा वो भी फाइनल गुड्स है, यानी कि ये दोनों ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। ऑप्शन नंबर सी जो है 14 का वो करेक्ट। फिफ्टींथ क्वेश्चन है, आखिरी क्वेश्चन। मैं फिर से बता रहा हूँ, वीडियो को लाइक जरूर करना, क्लास कमेंट करना। आप अपने क्लासमेट्स में, अपने व्हाट्सएप ग्रुप में हर जगह इस वीडियो को शेयर कर सकते हो कि 12th की प्रिपरेशन यहाँ पे चल रही है, सब कॉमन होंगे, सब लोग मिलके पढ़ेंगे, आपका पैसा बचेगा, कहीं आपको खर्च करने की जरूरत नहीं है। वीडियो कैसी लगती है कि कोई, कोई भी चैप्टर पढ़ो, क्लास में अपने खुद की तारीफ नहीं करूँगा कि बच्चों को समझ आ रहा है, बहुत सारे बच्चे सपोर्ट करते हैं। आप अपने आप कोई भी चैप्टर उठा लो, उसको सर्च कर लो क्लास यूट्यूब पे, आगे मेरा नाम लिख देना Sunil Panda, सर्च करके कोई भी चैप्टर पढ़ के देखो, आपको अच्छा लगता है तो आगे आप कंटिन्यू कर सकते हो। The following statement is true और फॉल्स, रीजन के साथ बताना है। Final goods includes only those goods which are consumption by the household. क्या फाइनल गुड्स को सिर्फ हाउस होल्ड कंजप्शन करता है? फाइनल गुड्स मतलब क्लास सिर्फ क्या हाउस होल्ड कंजप्शन करेगा, क्या फर्म फाइनल गुड्स कंजप्शन नहीं करेगी? तो क्लास गलत है यहाँ पे, ये स्टेटमेंट जो है फॉल्स है, क्योंकि फाइनल गुड्स को हाउस होल्ड भी कंजप्शन करते हैं और फर्म्स भी कंज्यूम करती हैं, गवर्नमेंट भी कंज्यूम करती है। हालांकि फाइनल गुड्स को अगर हाउस होल्ड यूज़ करता है, मैं घर के लिए इस्तेमाल कर रहा हूँ, तो उसको बोलते हैं क्लास कंजप्शन एक्सपेंडिचर। मैं घर के लिए एसी यूज़ करता हूँ तो वो कंजप्शन एक्सपेंडिचर है। लेकिन एक कंपनी वाला क्लास अपनी कंपनी में 10 एसी लगवा रहा है तो वो उसका इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर है। लेकिन दोनों ही केस में एसी तो फाइनल गुड्स ही रहेगा, चाहे घर के लिए इस्तेमाल करें चाहे एक सिलाई मशीन मैं घर के लिए लगवाता हूँ, मेरी मदर सिलाई करती है तो मैं घर के लिए सिलाई मशीन लगवाता हूँ तो वो फाइनल गुड्स है। और या फिर क्लास मेरे, मेरा एक क्लास टेलर का शॉप है, एक टेलर की शॉप है और जो मेरे पापा रन करते हैं टेलर शॉप, और उसके लिए मैं सिलाई मशीन जो है खरीद रहा हूँ शॉप के लिए, घर के लिए नहीं, तो वो भी फाइनल गुड्स ही कहलाएगा। लेकिन जो दुकान पे मैंने इन्वेस्ट किया है that expenditure is called investment expenditure, जो घर के लिए एक्सपेंडिचर किया है वो फाइनल एक्सपेंडिचर है। तो I hope कि आपको वीडियो पसंद आई होगी class. Again like comment subscribe करना मत भूलना क्लास, ताकि इंपॉर्टेंट अपडेट सीबीएसई की कोई भी मिस ना हो। जैसे ही कोई भी क्लास न्यूज आती है सबसे पहले क्लास चैनल पे आपको यहाँ पे मिल जाएगा। टेक केयर, बाय बाय, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।